नमस्कार, आपका बहुत बहुत स्वागत है 90.4 Half Lemon रेडियो। आप देख रहे हैं इस समय आरजे शान मेरा नाम है और आज सेवेंथ नवंबर को National Cancer Awareness Day observe किया जाता है और कैंसर के बारे में अवेयर करना 90.4 Half Lemon रेडियो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी समझता है और इसके बारे में अवेयर करने के लिए हमारे साथ हैं लाइफ लाइन हॉस्पिटल से डॉक्टर गायत्री। मैम बहुत बहुत धन्यवाद अपना समय देने के लिए हमें।
Thank you.
Ma'am, cancer बहुत तेज़ी से फैल रहा है हमारे देश में, इसीलिए ये दिन हम ऑब्जर्व करते हैं। तो किस रेट से कैंसर फैल रहा है हमारे देश में?
हमारे देश में कैंसर काफ़ी तेज़ी से फैल रहा है। जो पिछला डाटा कहता है उसमें है कि करीब प्रति वर्ष नए केसेस एक मिलियन से ज़्यादा आते हैं और उसमें से ओरल कैंसर और breast cancer, lung lung cancer, cervical cancer सबसे कॉमन कैंसर्स में है। अगर पुरुषों में देखा जाए तो ओरल कैंसर और लंग कैंसर से 25 परसेंट लोगों की मृत्यु होती है 25 परसेंट मृत्यु होती है और महिलाओं में ओरल कैंसर और ब्रेस्ट कैंसर से 25 परसेंट मृत्यु होती है।
हम्म। जी, और मैम सर्वाइकल कैंसर भी आपने बताया, तो मैं तो पहले सबसे ये आपसे जानना चाहूँगा जो सबसे कॉमन है उनमें मोस्ट कॉमन कौन से हैं हमारे अ, देश में, और सर्वाइकल कैंसर के बारे में हमें थोड़ा और बताएँ।
देखिए, पुरुष और महिला दोनों की बात करें तो सबसे कॉमन कैंसर्स में यही चारों हैं, oral cancer, lung cancer, breast cancer और सर्वाइकल कैंसर्स।
जी, और सर्वाइकल कैंसर के बारे में प्लीज़ थोड़ा सा बताएँ, क्या कारण होता है, क्या होता है एग्जैक्टली?
सर्वाइकल कैंसर जो है यूट्रस होती है महिलाओं के, हिंदी में जिसको हम बच्चेदानी कहते हैं, उसका सबसे जो नीचे का हिस्सा होता है उसमें जो कैंसर होते हैं उसको हम सर्वाइकल कैंसर कहते हैं। देखिए, सर्वाइकल कैंसर इंडिया में बहुत ही कॉमन है। इसके प्रमुख कारणों में से सबसे इम्पोर्टेंट कारण इन्फेक्शन है। इन्फेक्शन मतलब साफ सफाई नहीं रखना, जिसके कारण इन्फेक्शन होता है। इन्फेक्शन की एक टिपिकल वेराइटी है सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज, उसमें ह्यूमन पेपिलोमा वायरस सबसे कॉमन है, जिसके कारण ये होता है। दूसरी अनप्रोटेक्टेड सेक्स के कारण। तो अगर हम इन कारणों से बचें तो हम इस इन्फेक्शन से हम बच सकते हैं। जब इन्फेक्शन से बचेंगे तो सर्वाइकल कैंसर कम हो सकता है।
जी, तो मैम इसके अलावा और क्या बचाव हो सकते हैं सर्वाइकल कैंसर के, कैंसर के इन जनरल?
इन जनरल पहली तो सबसे पहला सजेशन महिलाओं के लिए है कि वो ईयरली और एनुअली कम से कम गायनोकोलॉजिस्ट से उनको टेस्ट कराना चाहिए। एक थर्टी इयर्स के बाद से महिलाओं को पैप स्मीयर टेस्ट है वो कराना चाहिए। अपने सिम्टम्स के प्रति अलर्ट होना चाहिए कि उनको अपने हाइजीन मेंटेन करना चाहिए। अगर कोई भी वेजाइनल डिस्चार्ज आता है या कोई आफ्टर सेक्स ब्लीडिंग होती है तो इन चीज़ों को उनको अपने डॉक्टर्स को बताना है, इन्फॉर्म करना है बिना हेजिटेट किए हुए।
मैम कारण सबसे बड़ा आपको क्या लगता है, महिलाएँ शायद खुल के नहीं बता पा रही, क्या ये एक कारण है जिससे सर्वाइकल कैंसर ज़्यादा बढ़ रहा है हमारे देश में?
हाँ, डेफिनेटली सर्वाइकल कैंसर अगर आप देखेंगे तो अनडेवलप्ड कंट्री और जहाँ हाइजीन प्रॉपर नहीं मेंटेन होता है उस कंट्री में सर्वाइकल कैंसर ज़्यादा होता है। उसमें से एक कंट्री हमारा इंडिया है। तो दो चीज़ें जो कि उनको अपने प्रति अवेयर ही नहीं है कि हमें साफ़ सफाई से कैसे रहना है। दूसरी, उन चीज़ों को अपने चीज़ों को हाइड करती हैं लोगों से, अपने पेरेंट्स से, अपने सोसाइटी से, अपने फ्रेंड्स से, जिसके कारण इसकी डायग्नोसिस बहुत लास्ट स्टेज में होते हैं। सर्वाइकल कैंसर एक ऐसी बीमारी है, अगर अर्ली स्टेज में डायग्नोज कर ली जाए तो ये पूरी तरह से ट्रीटेबल है, क्योर हो सकता है। लेकिन मैक्सिमम केसेस जो दो तिहाई से ज़्यादा हिस्सा लास्ट स्टेज में डायग्नोज होता है, जबकि पेशेंट इलाज के लिए नहीं रह पाता है। तो हम ये कहना चाहेंगे कि आप अपने फैमिली में बिल्कुल फ्रेंड की तरह रहें और खुलकर रहें। अपने फ्रेंड से भी अगर कोई भी नई समस्या होती है तो उसको आप शेयर करें, ताकि आप डॉक्टर के पास जल्दी से जल्दी जा सकें और समय पे इसकी जांच हो सके और समय पे इसका इलाज हो सके।
जी मैम, पैप स्मीयर टेस्ट आपने बताया जो ज़रूरी है करवाना महिला को इसके डिटेक्शन के लिए, क्या कोई वैक्सीन भी अवेलेबल है इसके लिए?
हाँ, ये आपने बहुत अच्छा सवाल किया। ह्यूमन पेपिलोमा वायरस जो सबसे कॉमनेस्ट कारण है सर्वाइकल कैंसर का, उसका वैक्सीन 10 साल की जब लड़की हो जाती है उसके बाद लगाया जाता है।
जी।
और उसको मैं सजेस्ट करूँगी और रिकमेंडेशन भी है कि हर लड़कियों को उसका वैक्सीनेशन करवाना चाहिए, जिससे कि इसका रेट सर्वाइकल कैंसर का बाद वाले स्टेज में सर्वाइकल कैंसर का रेट घट सकता है।
तो मैम, सर्वाइकल कैंसर के अलावा जो विमेन में होने वाला दूसरा सबसे बड़ा कैंसर है वो ब्रेस्ट कैंसर कहते हैं, तो इसका क्या कारण हो सकता है ब्रेस्ट कैंसर होने का और इसको कैसे प्रिवेंट करें?
देखिए, ब्रेस्ट कैंसर के बारे में कहना चाहूँगी कि जैसा अभी थोड़ी देर पहले बताया कि ब्रेस्ट कैंसर का भी जो डायग्नोसिस होता है लेट स्टेज में होता है। यहाँ भी एक चीज़ें आती हैं सोशल, जो महिलाएं हैं, महिलाएं क्या ये यंगर्स हैं, वो काफ़ी हेजिटेट करती हैं। तो एक एज के बाद लड़कियों को एजुकेट करना चाहिए कि कैसे वो एग्जामिन करें अपने ब्रेस्ट को, और कोई भी गांठ और नोडुल होता है तो अगर होता है तो अपने फैमिली को बताएं और डॉक्टर्स को दिखाएं। अगर उनके ब्रेस्ट के साइज़ में कोई चेंज आता है, कोई कलर में चेंज होता है, जो कि उन्हें खुद ही एग्जामिन करना है, अवेयरनेस उसके अंदर होना चाहिए कि कभी कोई भी परिवर्तन आ रहा है तो हम उसको रिपोर्ट करें ताकि वो अर्ली डायग्नोस हो सके। आज के डेट में ब्रेस्ट कैंसर की तमाम ट्रीटमेंट अवेलेबल है, कीमोथेरेपी, रेडियोथेरेपी, सर्जरी के बाद अगर अर्ली डायग्नोज कर लिया जाता है तो उसको पूरी तरह से ठीक कर लिया जाता है। तमाम पेशेंट्स हैं जो कि अपनी पूरी की पूरी लाइफ अच्छी तरह से जीते हैं।
जी। तो मैम, क्या इसके लिए भी कोई वैक्सीन अवेलेबल है ब्रेस्ट कैंसर के लिए?
नहीं, ब्रेस्ट कैंसर को लिए वैक्सीन अवेलेबल नहीं है, लेकिन एक चीज़ है कि किसी महिलाओं को फाइब्रोएडेनोमा होता है, दूसरे को ब्रेस्ट कैंसर होता है, तो इसमें कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए। मैं उन महिलाओं को संदेश देना चाहूँगी जो कि फाइब्रोएडेनोमा को भी ऑपरेट करा लेती हैं। तो एक सबसे बड़ी चीज़ जो है ब्रेस्ट ब्रेस्ट कैंसर के लिए है, कि आज के डेट में मैमोग्राफी होती है। ये डब्ल्यू एच ओ की तरह और जो इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे है रिकमेंडेड है कि आपको महिलाओं को मैमोग्राफी करानी है करानी है। और हमारे देश में महिलाएँ बहुत इसके लिए अवेयर नहीं है और काफ़ी शाई हैं। मैमोग्राफी एक तरह का अल्ट्रासाउंड होता है, जिससे कि वो अल्ट्रासाउंड करके हम देख लेते हैं कहीं कोई नया गांठ नोडल तो नहीं बन रहा है और उस पर कुछ हद तक कंफर्म होता है। उसके बाद उस गांठ की बायोप्सी ली जाती है, उसके बाद एक कंफर्म हो पाता है कैंसर की है या फाइब्रोएडेनोमा है। अगर फाइब्रोएडेनोमा है तो ट्रीटेबल है, अगर ब्रेस्ट कैंसर है तो प्रॉपर कैंसर हॉस्पिटल जाएं, कैंसर डॉक्टर के पास जाएं और समुचित इलाज लें तो पूरी तरह से ये ठीक किया जा सकता है।
मैम, बहुत महत्वपूर्ण बातें आपने हमें बताई, बहुत बहुत धन्यवाद अपना समय देने के लिए और इतनी महत्वपूर्ण बातें हमसे साझा करने के लिए। और कोई संदेश जो आप देना चाहें हमारे लिसनर्स को, ऑडियंस को?
आज National Cancer awareness day है और जैसा आप सभी को पता है कि ये करीब आठ साल पहले शुरू किया गया, डॉक्टर हर्षवर्धन जी ने शुरू कराया था। और आज का जो दिन है मैडम क्यूरी का दिन है, उन्होंने अपना पूरा जीवन दे दिया कैंसर से हम सब कैसे बचे के लिए। तो हमारे दायित्व ये है कि एटलीस्ट हम तो अपना इतना ध्यान रखें कि हम अपने शरीर का कैसे रख रखाव करें जिससे हमें कैंसर न हो। सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि युवकों से, जो स्पेशली कम उम्र के युवक हैं, युवतियाँ हैं, जो नए जनरेशन के लोग हैं और जो डेफिनेटली जिनको बड़े भी जनरेशन के, सबके लिए हमें संदेश देना चाहेंगे कि पहली चीज़ वो नशा से दूर रहें, अल्कोहल से, टोबैको से, सिगरेट से, ये सबसे इम्पॉर्टेंट कारण हैं जो कि कैंसर के हैं। सिगरेट लंग कैंसर के लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक होता है, उससे ज़्यादा होता है। जैसा थोड़ी देर पहले हमने बताया ट्वेंटी फाइव परसेंट मोटी जो डेथ होती है वो ओरल और लंग कैंसर से है। तो हमारा सबसे अनुरोध है कि कृपया शराब से और सिगरेट से, तंबाकू से दूर रहें। महिलाओं से हमारा ये संदेश है कि वो अपना असेसमेंट करें, चाहे वो सर्वाइकल लेवल पे हो या ब्रेस्ट कैंसर के लिए हो, और अर्ली से अर्ली अपने डॉक्टर्स के पास जाएं बिना किसी हेजिटेशंस के।
मैम, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बात करने के लिए।
Thank you so much.